हेलो बच्चों, गुड इवनिंग सभी बच्चों को। मैं प्रिया राठौर आपके लिए फिर से एक बार क्लास 11th का जो हमारा चैप्टर नंबर थ्री चल रहा है उसका लेक्चर नंबर सिक्स लेकर आई हूँ। और ब्रायोफाइटा हम खत्म कर चुके थे, तो आज कोई नई कहानी पढ़ने वाले हैं, यानी कि टेरिडोफाइटा को शुरू करने वाले हैं। और पहले की तरह कि कुछ कुछ चीज़ें सिमिलर रहेगी, कुछ चेंज होता है जो आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि किसमें क्या चेंज है। और देखते हैं आगे क्या नई नई चीज़ें टेरिडोफाइटा के अंदर हमें देखने को मिलती है। उससे पहले भाई क्लास के अंदर कौन आ गया है ये देख लेते हैं, और एक इन्फॉर्मेशन भी देनी है। हालांकि जो बैच के बच्चे हैं उनको इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी क्योंकि सुबह मैंने ग्रुप पे टेलीग्राम पे एक मैसेज डाल दिया था, लेकिन फिर भी एक बार फिर से इन्फॉर्म कर देंगे। ब्रिजेश आ गए हैं, स्तुति आ गई हैं, रबिश आ गए हैं, आलोक आ गए हैं, उसके बाद अक्षिता, आर्मी, अजीत, सूरज, धाकड़, चमन शर्मा, रिमझिम, महक, अक्षिता, प्रिंस कुमार, कोमल, मोनू चौधरी, आयुष, सिद्धांत, कुमारी वान्या, ठाकुर शिवानी, श्रेया। चलिए कम ही आ रहे हैं बच्चे, धीरे धीरे आ जाएंगे। जेके चौहान, एसके, नू, नूर, सूरज, जितेंद्र, काजोल, सारे हीरो हीरोइन यहीं पे आ गए हैं। चलिए तो शुरू करते हैं लेक्चर को, क्योंकि फिर से एक डायग्राम बनेगा लाइफ साइकिल का, और जो भी चीज़ें हम पढ़ रहे हैं उसको देखते जाए, क्योंकि लास्ट में एक टॉपिक आने वाला है जहाँ पे हम सबको कंबाइन करेंगे, तो वहाँ पे आपको हेल्प मिलेगी इस, इसको अगर आप ध्यान से देखेंगे। और सवाल तो आ ही रहे हैं, आज भी एक नया सवाल लेके आई हूँ और पिछले वाले सवाल का आंसर भी लेके आई हूँ, तो I hope आपको उससे भी मदद मिल रही होगी। आज हम टेरिडोफाइटा पढ़ेंगे और टेरिडोफाइटा का वर्गीकरण पढ़ेंगे। टेरिडोफाइटा का वर्गीकरण एनसीईआरटी के अंदर नहीं दिया है, सिर्फ नाम दिए हैं, लेकिन थोड़ा सा मैंने बता दिया है क्योंकि यूपी वालों के एक बार वो पूछा हुआ है, मतलब ऐसे नहीं पूछा कि वर्गीकरण बताओ, लेकिन उसमें से एक क्वेश्चन पूछ लिया था, तो उसके लिए मैं लेके आई हूँ। लेकिन जो आरबीएसई वाले हैं, एमपी वाले हैं, बिहार वाले भी इसको छोड़ सकते हैं वर्गीकरण को, लेकिन यूपी वालों को थोड़ा सा देखना पड़ेगा क्योंकि क्वेश्चन आ चुका है तो फिर हमें एक बार उसको प्रिपेयर करना पड़ता है। तो यहाँ पे हम टेरिडोफाइटा शुरू करने वाले हैं। तो सबसे पहले कुछ कॉमन बातें टेरिडोफाइटा की, फोटो तो आपको दिख ही रहा है, कुछ ऐसा दिखेगा। यहाँ से एक चीज शुरू होने वाली है, यानी कि नॉर्मल प्लांट जो हम देखते हैं हमारे आसपास, मैंने कहा कि हमारे आसपास जितने भी प्लांट है जनरली वो कैसे हैं, एंजियोस्पर्म है, ठीक है, जिम्नोस्पर्म भी हमें देखने को नहीं मिलते। तो जो नॉर्मल वाले प्लांट है उनकी कुछ चीजें यहाँ से होना शुरू हो गई है। वो ब्रायोफाइटा और शैवाल तो बिल्कुल ही कैसे थे, थैलस जैसे थे, है ना, थैले जैसे थे, उनमें कुछ जड़ तना पत्ती जैसा हमें विभेदन डायरेक्टली नहीं देखने को मिल रहा था। लेकिन यहाँ से अब जड़ तना पत्ती जैसी चीजें, और आपको लगेगा कि हाँ हम प्लांट्स के बारे में बात कर रहे हैं, ऐसा फील आने लग गया है आज, आ जाएगा आपको आज। तो आज टेरिडोफाइटा की बात करेंगे, और टेरिडोफाइटा में सबसे पहली चीज जो आपको लिखनी है कि टेरिडोफाइटा को क्या कहा जाता है, सामान्य नाम आपको पता होना चाहिए। एक तो यहाँ लिखा हुआ है फर्न, वो ध्यान रखना है। पीछे क्वेश्चन भी पूछा हुआ है कि फर्न का जीवन चक्र बताइए, ऐसा कुछ शब्द दिया है, ठीक है, क्वेश्चन दिया हुआ है एनसीईआरटी में। तो फर्न और कोई नहीं, टेरिडोफाइटा को ही कहते हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। दूसरा, जैसे ब्रायोफाइटा का हमने नाम दिया था, क्या नाम दिया था? प्लांट जगत के जो है या पादप जगत के उभयचर बोला था, ठीक है, एम्फीबियंस ऑफ Plant Kingdom. यहाँ पे ये जो टेरिडोफाइटा है इनको सरीसृप कहा जाता है, पादप जगत के, पादप जगत के सरीसृप कहते हैं इनको। सरीसृप मीन्स रेप्टाइल्स, ठीक है, तो ब्रैकेट में मैं रेप्टाइल्स भी लिख देती हूँ, रेप्टिलिया, प्लूरल बोलोगे तो रेप्टाइल्स, ठीक है। तो रेप्टिलिया भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है, इसका रीजन क्या है कि ब्रायोफाइटा जो हम बात कर रहे थे उनको एम्फीबियंस क्यों कह रहे थे, क्योंकि वो लैंड पे रह रहे थे, लेकिन उनको फर्टिलाइजेशन यानी कि निषेचन के लिए जल की आवश्यकता हो रही थी। ये आपको सिर्फ लैंड पे मिलेंगे, लेकिन कुछ इनकी जातियां हैं, अभी नाम लिखवाऊंगी मैं, वो आपको पानी में मिल सकती है, लेकिन वो दो चार स्पीशीज हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। मैक्सिमम टेरिडोफाइटा कहाँ पे रह रहे हैं, लैंड पे। तो पहले देखो एम्फीबिया थे, एम्फीबिया से जो बाद में बने वो क्या बने, सरीसृप बने। तो इसीलिए हम इनको क्या कह रहे हैं, सरीसृप के अंदर गिन रहे हैं, क्योंकि ये उन्हीं के बाद बने हुए हैं। और इनकी कुछ जातियों का पानी में पाया जाना इस बात का संकेत देता है कि ये ब्रायोफाइटा से जन्मे हुए हैं, ठीक है, ब्रायोफाइटा से विकसित हुए हुए हैं। तो टेरिडोफाइटा में दूसरी बात आपको क्या ध्यान रखनी है कि इनको फर्न कहते हैं, तो सरीसृप है, सहवन उत्तक इनमें पाए जाते हैं, तो इनको सहवन उत्तक पाए जाने की वजह से सहवनी क्रिप्टोगेम्स बोलते हैं। क्रिप्टोगेम्स क्या होता है, जब हमने वर्गीकरण शुरू किया था, चैप्टर शुरू किया था, तो मैंने आपको एक वर्गीकरण लिखवाया था, ठीक है, क्रिप्टोगेम्स और फेनरोगेम्स। तो फेनरोगेम्स में तो एंजियोस्पर्म और जिम्नोस्पर्म को डाल रहे हैं, क्रिप्टोगेम्स में हम किसको डाल देते हैं, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा को डाल देते हैं, ठीक है, और उस शेवालों को भी डाल सकते हैं। तो इनको क्रिप्टोगेम्स कह रहे हैं, क्यों कह रहे हैं, इसका रीजन हमने देखा था। एक तो इनमें पुष्प जैसी संरचनाएं नहीं बनती, दूसरा इनमें बीज नहीं बनेगा, ठीक है, इस दो वजहों से इनको क्रिप्टोगेम्स कहा जाता है। तो ये भी क्रिप्टोगेम्स है, ब्रायोफाइटा भी क्रिप्टोगेम्स है, लेकिन ये सहवनी क्रिप्टोगेम्स है। तो ये इसका क्या मतलब हुआ, इसका ये मतलब है कि इनमें सहवन उत्तक पाए जा रहे हैं, ब्रायोफाइटा में सहवन उत्तक नहीं थे, ठीक है। कंपैरिजन कर करके लर्न करोगे तो और जल्दी लर्न होगा। ब्रायोफाइटा में हमने कहा जाइलम और फ्लोएम नहीं होते, भाई ये अलग है, इसका मतलब इनमें जाइलम और फ्लोएम मिलेंगे। तो सहवन उत्तक हमें मिलते हैं, यानी कि इनमें क्या मिलता है, जाइलम प्लस फ्लोएम दोनों हमें देखने को मिलेगा।
तो ये है हमारे प्यारे टेरिडोफाइटा। अब इनके नॉर्मल कैरेक्टर, अब कैरेक्टर के लिए मैंने आपको जो फॉर्मूला बताया है, हेडिंग डालते जाओ, दो दो तीन तीन लाइनें लिखते जाओ, वही बेस्ट तरीका है लर्न करने का भी, ठीक है। तो सबसे पहली चीज हमारे पास क्या आएगी, आवास। आवास का मतलब हैबिटेट कि ये कहाँ रहते हैं। तो पहले ही बोल चुके हैं जमीन पे आ गए हैं ये तो, तो कहाँ मिलेंगे, शॉर्ट में लिख रही हूं मैं, चट्टानों पे मिलेंगे आपको, पहाड़ों पे मिलेंगे, है ना, स्थलीय है ये तो स्थलीय वातावरण में आपको मिलेंगे। अब एक बात और बोली कि कुछ यहाँ पे ऐसी स्पीशीज है जो जल में मिल रही है, जैसे उदाहरण के लिए जल में कौन मिल रहा है तो वो आपको ध्यान रखना है। यूपी में एक बार ये क्वेश्चन पूछा हुआ है कि टेरिडोफाइटा की जलीय स्पीशीज यानी कि जलीय जातियों के नाम बताओ, तो मैं लिखवा रही हूँ जलीय जाति कौन सी है, एक तो साल्विया है, ठीक है, ये सिंपल सा नाम है तो आपको याद हो जाएगा, एक एक बहुत है। मरुस्थल में कौन पाया जाता है, डेजर्ट में भी मिल रही है इनकी कुछ जाति। मरुस्थल में हमको मिलता है वही इक्विसिटम, इक्विसिटम एक प्लांट मतलब टेरिडोफाइटा का नाम है, अभी फोटो देखेंगे सबकी, इक्विसिटम। और जो मार्केंशिया है, मार्केंशिया नहीं मार्सिलिया, मार्केंशिया ब्रायोफाइटा, ठीक है, मार्सिलिया, मार्सिलिया जो है वो कहाँ पाया जाता है, दोनों में, ये उभयचर है। तो देखो ये इस बात को गोतक कर रहा है ना कि ये ब्रायोफाइटा से आए होंगे, क्योंकि ये मार्सिलिया दोनों जगह पे मिलता है, पानी में भी मिल रही है इसकी कुछ जातियां और कुछ स्थल पे भी मिल रही है। तो ये हमें बता रही है कि ब्रायोफाइटा के बाद टेरिडोफाइटा आए हैं, ठीक है, इसीलिए इनको सरीसृप भी कह रहे हैं। तो आवाज की बात हो गई। दूसरी बात हमें क्या करनी है, अब इसी को लाइन बना के आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट बात हमें क्या करनी है कि ये कैसे हैं, इनका पादप शरीर कैसा है। तो ब्रायोफाइटा खत्म, अभी मैंने कहा अब नॉर्मल वाले प्लांट जैसी चीजें शुरू हो गई है। जैसे नॉर्मल प्लांट में जड़ होता है, तना होती है, पत्ती होती है, यहाँ पे हमें देखने को मिलेगा। तो पादप काय कैसा होगा इनका, पूर्ण रूप से विकसित है, पूर्ण रूप से विकसित। कैसे विकसित है कि इनका जो पादप शरीर है, मेन बॉडी है, पादप शरीर है, वो जड़ तना पत्ती में विभेदित है। यानी कि जड़ भी होगी इनके पास नॉर्मल प्लांट जैसी, तना भी होगा इनके पास और पत्ती भी होगी, मतलब वो सारी संरचनाएं जो एक नॉर्मल प्लांट में होती है। इनका जो मुख्य शरीर है, एक और अंतर सुन लो, ब्रायोफाइटा में हमने कहा था कि जो चीज हमें दिखती है, जो फोटो हम देख रहे हैं वो सब युग्मकोद्भिद है, कहा था ना मेन पीढ़ी कौन सी होती है, युग्मकोद्भिद होती है। जो हमें जितने भी ब्रायोफाइटा में हमने फोटोग्राफ देखे थे वो सब युग्मकोद्भिद के थे। बीजाणुद्भिद तो वो ऊपर निकलता है ऐसे बल्ब जैसा, तब बीजाणुद्भिद बनता है। यहाँ पे चेंज आ गया है, यहाँ पे मुख्य बॉडी जो कि हमें देखेंगे मेनली, तो मुख्य काय वो होगा, वो कैसा होगा, वो बीजाणुद्भिद रहेगा।
बीजाणु उद्भिद को क्या बोला था हमने? बीजाणु उद्भिद को क्या बोला था? स्पोरोफाइट, स्पोरोफाइट। और स्पोरोफाइट शब्द यूज किया है तो अगर ये अगुणित है या द्विगुणित, तो हमें ये पता है कि जब हम द्वि स्पोरोफाइट बोलेंगे तो वो it means कि वो क्या है, द्विगुणित है, यानी कि डिप्लॉइड है। ठीक है, इतनी बात ध्यान रखेंगे। तो मेन शरीर जो हमें दिख रहा है वो कैसा है, बीजाणु उद्भिद है। ब्रायोफाइटा और एल्गी के अंदर मेन बॉडी जो हमें दिखती थी वो कैसी होती थी, युग्मकोद्भिद होती थी, अगुणित होती थी। ठीक है, जो पहले से ही आधा होता था, याद आ रहा है मैंने वो गाना भी सुनाया था। यहाँ पे अब आधा करना पड़ेगा क्योंकि ये ऑलरेडी कैसे हैं, बीजाणु उद्भिद है। मतलब ये जो फोटो आप देख रहे हैं, ये जो पौधे आप देखेंगे ये अपने आप में बीजाणु उद्भिद है, नॉर्मल प्लांट जैसे, ये युग्मकोद्भिद नहीं है। ठीक है, वहां पे जो हम नॉर्मल फोटोज देख रहे थे वो युग्मकोद्भिद थे। जिन्होंने पिछले लेक्चर लिए हैं उनको समझ में बिल्कुल आ रही होगी, जो नए आए हैं उनको थोड़ा सा ऊपर से जा रहा होगा। अब जड़ कैसी होती है, तो जड़ें होती हैं, नॉर्मल जड़ें होती हैं, लेकिन इनकी जो प्राथमिक जड़ें होती हैं वो अल्पकालिक होती है। इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि मान लो ये टेरिडोफाइटा है, ठीक है, टेरिडोफाइटा अभी उगा ही है, मतलब बीज होगा, बीज तो बनते नहीं, खैर इसमें गलत शब्द यूज कर लिया, बीज नहीं है, मान लो ये फर्स्ट टाइम बना है, ठीक है, इसके बीजाणु बनते, बीज नहीं बनते, तो मान लो ये बीजाणु था कोई, ठीक है, बीजाणु था, उससे क्या हुई होगी, सबसे पहले जड़ें बनी होगी, नीचे जड़ें बनी होगी और ऊपर तना बना होगा। तो ये जो प्रथम बार जड़ें बनती हैं ये थोड़े टाइम के लिए, अल्पकालिक का मतलब थोड़े समय के लिए। ये जो ऐसे शब्द आते हैं ना, आपको लगता है कि मैं, मुझे नहीं पता है इनका मीनिंग, तो इसको ऐसे अंडरलाइन करके पास में मीनिंग लिख दिया करो जैसे मैंने लिखा है आपके नोट्स में, ताकि दोबारा जब आप इसे पढ़ो तो आपको उसका मीनिंग समझ में आ जाए। ठीक है, क्योंकि भूल जाते हैं हम वापस, है ना, शुद्ध है ऐसे तो समझ में आना चाहिए, अल्पकालिक बहुत सिंपल सा वर्ड है हिंदी का। ठीक है, तो यहाँ पे ये वाली जड़ें क्या हो जाएंगी, खत्म हो जाएगी, इसकी जगह दूसरी जड़ें आएंगी और कहीं से निकलेगी, जैसे कि यहां से निकल गई। तो इन जड़ों को हम कहते हैं अपस्थानिक जड़ें। और ये शब्द आप ध्यान रखेंगे क्योंकि ये आगे भी आएगा। अपस्थानिक जड़ें क्या होती है, इसका मतलब समझ लो कि नॉर्मली, अभी हम इसकी बात नहीं करें, हम नॉर्मल प्लांट्स की बात करते हैं। आपको क्लास टेंथ में जो समझाया गया है कि बीज होता है, बीज में मूलांकुर होता है, मूलांकुर से मूल निकलती है, यानी जड़ निकलती है। ठीक है, यहाँ पे बीज तो है नहीं, यहाँ पे तो बीजाणु है। तो नॉर्मली जिस जगह से जड़ निकलती है वो वाली जड़ तो खत्म हो जाती है, लेकिन किसी दूसरी जगह से जड़ निकलती है तो उसको हम कहते हैं अपस्थानिक जड़ें। इनको इंग्लिश में कहते हैं एडवेंटिशियस रूट्स। ठीक है, ध्यान रहेगा, अपस्थानिक जड़ें क्या है, नॉर्मल रूट से अलग होती है। तो पहली वाली तो अल्पकालिक होती है, मर जाती है।
फिर जो कौन सी निकल जाती है, अपस्थानिक जड़ें निकल जाती है, जो पहले वाली को प्रतिस्थापित कर देती है, मतलब हटा देती है, उसकी जगह नई वाली ले लेती है। प्रतिस्थापन का मतलब हटा देना, ठीक। आ जाओ अब नेक्स्ट, तना कैसा होता है? नॉर्मल तना है, यहाँ पे शाखीय होता है, मतलब कि शाखाएं होंगी इस तरह से, है ना, तने की नीचे जड़ होंगी, ऊपर तना होगा और उसकी शाखाएं होंगी। भूमिगत तना भी मिलता है। भूमिगत तना क्या होता है? जैसे अदरक देखा आपने, जमीन के अंदर अदरक एक तना है, ये पढ़ा हुआ है ना हमने लोअर क्लासेस में, टेंथ में भी पढ़ा है। तो वो तना तो भाई ऊपर रहता है, लेकिन अदरक तो जमीन के नीचे रहता है, उसको हम राइजोम बोलते हैं। प्रकंद शब्द पढ़ा था क्लास टेंथ के अंदर, प्रकंद, प्रकंद को ही इंग्लिश में राइजोम बोलते हैं। तो यहाँ टेरिडोफाइटा में भी कुछ ऐसे तने देखने को मिलते हैं जो जमीन में रहते हैं, तो उनको हम क्या बोल देंगे? राइजोम बोल देंगे, ठीक है। राइजोम मीन्स प्रकंद। यहाँ पे अदरक उदाहरण मत लिख देना, अदरक तो मैंने आपको याद करवाने के लिए बोला है, टेरिडोफाइटा में अदरक नहीं आता, ठीक है, अदरक एंजियोस्पर्म का है, सिर्फ आपको थोड़ा सा समझाने के लिए। बस यहाँ पे इतनी इतनी बातें लिखनी है। मेन बात अब पत्तियों की करें। पत्तियां इनकी अनोखी है, पत्तियां इनमें सिंपल पत्ती पाई जाती है, लेकिन दो प्रकार की पत्तियां, कुछ में तो एक जैसी मिलेंगी, कुछ में दो प्रकार की पत्तियां देखने को मिलती है। पत्तियां कैसी हैं भाई? दो प्रकार की हैं, दो तरह की हैं। कौन कौन से हैं वो दो तरह? देखो नोट्स में आपको सब कुछ मिलेगा, यहाँ पे मैं शॉर्ट में लिख रही हूँ क्योंकि हमारा टाइम चला जाता है, फिर मेन चीज समझ नहीं पाते हम। एक तो होती है लघु पर्ण। लघु पर्ण को क्या बोलते हैं? माइक्रो स्पोरेंज, माइक्रोस्पोरोफिल या माइक्रोफिलस भी बोलते हैं। ये जिम्नोस्पर्म में फिर आएगा, आप इसको समझ। लघु का मतलब क्या होता है? छोटा, ठीक है। तो ये छोटी पत्तियां हैं, साइज में छोटी रहती है। एक दूसरी होती है जिसको बोलते हैं गुरु पर्ण। गुरु का मतलब टीचर नहीं होता है हमेशा, एक गुरु का मतलब होता है बड़ा, मेगा, ठीक है। तो ये क्या है? गुरु बीजाणु पर्ण, इसको मेगा स्पोरेंजियोफिल कहते हैं, ठीक है। अब ये दो अलग अलग होती है, इन दोनों में अलग अलग तरह की चीजें बनती है। अब मैं आपको बताती हूँ, अभी तक हम क्या पढ़ते आए थे, युग्मकोद्भिद में पुधानी बनती है, फिर स्त्रीधानी बनती है, ये पढ़ा था। यहाँ पे ये जो लघु बीजाणु है इसमें बनेगा पुमणु, ठीक है। जो हमारा मेल है ना वो किसमें बनेगा? इसके अंदर, लघु के अंदर। मेल छोटा है ऐसा ध्यान रखो, ठीक है। पुमणु बनेगा, यानी कि हमारा नर युग्मक।
वहां पे क्या हो रहा था ब्रायोफाइटा में, वहां पे थैलस थे, थैलस के ऊपर ही लग जाता था पूधानी और थैलस के ऊपर ही स्त्रीधानी लग जाती थी, या दोनों एक पे लग जाते थे। यहाँ पे हमारा मेन पौधा तो कैसा है, हमारा मेन पौधा तो बीजाणुद्भिद है, है ना, दिखता वो है हमें, उसके ऊपर पत्तियां हैं। देखना बात को समझना, बीजाणुद्भिद है, ये देखो ये बीजाणुद्भिद है मेन पौधा, इसके ऊपर पत्तियां हैं। अब ये पत्तियां दो प्रकार की है, एक तो बड़ी वाली जिसको मैं गुरु कह रही हूँ, ठीक है, गुरुपर्ण, और एक मैं छोटी बना देती हूँ, ये छोटी, हालांकि ये बिल्कुल एक जैसी नहीं दिखेंगी, थोड़ा थोड़ा अंतर होता है इनमें, ये लघु है। तो अभी यहाँ पे देखो कोई पुष्प जैसी चीज तो बनती नहीं है, तो फिर वो मेल और फीमेल कैसे बनेंगे ना, ब्रायोफाइटा की तरह कुछ अजीब सा बन रहा है, पूधानी या स्त्रीधानी, ऐसा कुछ नहीं बनता है यहाँ पे, यहाँ पे सिर्फ पर्ण बनती है। अब ये जो पत्ती है ना, इस पत्ती की निचली सतह पे, जैसे ये पत्ती है इसके नीचे वाली साइड पे, जिसको मैं नीचे बना रही हूँ यहाँ पे, ये देखो दोनों में ऐसा होगा, है ना, मैं एग्जाम्पल एक से दे रही हूँ लेकिन दोनों पत्तियों में ऐसा होगा, लघु वाली में भी और गुरु वाली में भी। लघु और गुरु वाली दोनों में साइड में पत्तियों के किनारे पे ऐसी छोटी छोटी धानियां बनेंगी, ऐसे छोटे छोटे बॉक्स बनेंगे, इनको बोलते हैं सोरस। क्या बोलते हैं इनको? सोरस। ये नाम याद रखना है आपको, सोरस कहते हैं। और हिंदी में इसको क्या बोलते हैं? बीजाणुधानी, बीजाणुधानी। अब जिस पत्ती पे बन रही है उसके हिसाब से नाम दे दो। अगर लघु वाली पत्ती पे बन रही है तो लघु बीजाणुधानी कह दो, गुरु वाली पे बन रही है तो गुरु बीजाणुधानी दे बोल दो, ठीक है। तो दो प्रकार की पत्तियां बनेगी, लघु वाली पे तो नर बनेगा, जबकि जो बड़ी वाली है उस पे कौन बनेगी? मादा युग्मकोद्भिद बनेगा। मादा युग्मक जिसको हम क्या कहते हैं? अंड। ये कैसे होंगे? यहाँ पे थोड़ा सा ट्विस्ट है, द्विकशाभिक होते हैं लेकिन कभी-कभी बहुकशाभिक भी हो सकते हैं, ठीक है। मतलब दो कशाब वाले भी हो सकते हैं और दो से ज्यादा वाले भी मिल सकते हैं, लेकिन नॉर्मली दो कशाब वाले मिलेंगे। अब सवन उत्तक की बात हम ऑलरेडी बोल चुके हैं कि इसमें सवन उत्तक पाए जाते हैं, कौन-कौन से? जाइलम और फ्लोएम। इतनी बात समझ में आ गई, आगे चलें। इतनी बात सभी को समझ में आई है? हम्म, अक्षिता ने लिखा है सोरस। अक्षिता कह रही है कल की भी पढ़ी थी, जिन्होंने कल परसों की क्लास पढ़ी है उनको अब इजी लगने लग गया होगा, क्योंकि सेम कहानी है, बस थोड़ा थोड़ा चेंज है जो हमें देखना है कि क्या है। अभी तक तो देखो कुछ ऐसा चेंज आया नहीं है। हाँ, एडिटर कह रहे हैं लघुपर्ण और गुरुपर्ण, हाँ माइक्रोफिलस भी बोल सकते हैं इसको। रचना सिंह कह रही है कि माइक्रोफिलस और मेगाफिलस, बिल्कुल ये भी बोल सकते हैं।
झारखंड वाले भी पढ़ सकते हैं इसको। अभी तो टॉपिक शुरू नहीं किया, अभी रिपीट करो तो बेटा ध्यान दो इसको, रिपीट लास्ट में करेंगे अगर टाइम बचेगा तो, ठीक है। ध्यान से सुनो, चैटिंग पे ध्यान मत दो। टेरिडोफाइटा में अब क्या होता है, मैं हमने कहा कि मेन बॉडी कौन सी है, बीजाणुद्भिद है, तो मतलब युगों, युग्मकोद्भिद को हमें बनाना पड़ेगा, क्योंकि इसमें युग्मकोद्भिद तो बनाना ही पड़ेगा, नर युग्मक मादा युग्मक कैसे बनेंगे। तो टेरिडोफाइटा में जो मुख्य काय है वो कैसा है, स्पोरोफाइट है। ये लिख दिया हमने फर्स्ट लाइन में ही आगे लिख दिया था, बीजाणुद्भिद होता है, ठीक, जिसमें वास्तविक मूल तना पत्ती होती है, ये बात भी हम लिख चुके हैं। अब आगे की कहानी में हमें क्या बताना है कि स्पोरोफाइट कैसा दिखता है। ब्रायोफाइटा में स्पोरोफाइट कैसा दिख रहा था, ब्रायोफाइटा की जब हमने बात की थी तो हमने कहा था स्पोरोफाइट ऐसा दिखता था, है ना, नीचे युग्मकोद्भिद होता था और ऊपर स्पोरोफाइट कैप्सूल की तरह दिखता था। यहाँ पे ऐसा नहीं है, हमारा मेन बॉडी ही स्पोरोफाइट है, तो बस सिंपल सी दिख रही है स्पोरोफाइट, कैसी, जड़ तना पत्ती में विभेदित, ठीक है। तो स्पोरोफाइट बीजाणुधानी होती है। बीजाणुधानी आपको समझाई क्या होती है, अभी एक और बार बना दूं, वही ये रहा हमारा मेन शरीर टेरिडोफाइटा का, ये रही पत्ती, इसमें दो तरह की पत्तियां होंगी, एक गुरु और एक लघु वाली, ठीक है। ये गुरु येलो वाली हम लघु मान रहे हैं और एक गुरु मान रहे हैं, ठीक है। दो तरह की पत्तियां होंगी, पत्तियों पे क्या होती है, बीजाणुधानी होती है। तो मैं यहाँ पे एक पत्ती निकाल के और उस पर फिर से लेबल कर देती हूँ बीजाणुधानी, और इन्हीं बीजाणुधानी के समूहों को हम क्या कहते हैं, सोरस कहते हैं, ठीक। ये बात हम करके आए हैं। ये तो हो गया हमारा बीजाणुद्भिद। ये मेन बॉडी कौन सी है, बीजाणुद्भिद, जड़ तना पत्ती में विभेदित है, ठीक है। कुछ टेरिडोफाइट में बीजाणुपर्ण सघन हो जाती है, कुछ में एग्जाम्पल अभी बताऊंगी, कुछ में क्या होता है, ये जो पत्ती है ना, इस पे जो आपको दिख रहे हैं सोरस, वो और ज्यादा आ जाते हैं। ज्यादा आने से क्या होता है, पत्ती मोटी हो जाती है, कुछ इस तरह से सघन हो जाती है, और सोरस बहुत ज्यादा हो जाते हैं, मतलब ये बीजाणुधानी और ज्यादा हो जाती है, मांसल हो जाती है, फ्लैशी हो जाती है, और पत्ती कुछ ऐसा रूप ले लेती है शंकु की तरह। शंकु मतलब कोन, वैसे तो कोन शेप को शंकु कहते हैं, तो ये उस तरह का दिख रहा है इसलिए इसको बोल रहे हैं, तो इसको बोलते हैं शंकु। अब इस पे होंगे ये बीजाणुधानी, ऐसे ऐसी बीजाणुधानी बहुत सारी लगी है, मैं तो कम बना रही हूँ, ठीक है। ये बीजाणुधानी है। ऐसा किसमें होता है, शंकु किसमें बनता है, इक्विसिटम में बनता है। अभी हम ऊपर लिख के आए हैं, अभी फोटो बताऊंगी इक्विसिटम का। ऐसे शंकु बन जाते हैं। इसमें ऐसी नॉर्मल पर्ण नहीं होती, पत्ती नहीं होती नॉर्मल वाली, इसमें एक कोन जैसा बन जाता है। फोटो देखें, ये देखो, ये दिख रहा है, ये तो सिलेजिनेला है जो आगे भी फोटो देखा आपने। ये रहा इक्विसिटम, इसका ये कोन देखो, ये कोन जैसा लग रहा है, ये इसकी बीजाणु पर्ण है। अब इसमें लघु और गुरु बीजाणु नहीं मिल रहे, ठीक है, लघु बीजाणु पर्ण, गुरु बीजाणु पर्ण नहीं मिल रहे, डायरेक्ट पत्ती है, लेकिन पत्ती ने अपना आकार प्रकार चेंज करके ऐसा कोन बना दिया है। इस कोन को क्या कहते हैं, इस कोन का एक नाम है। अब यहाँ पे देखो व्हाइट बैकग्राउंड है इसलिए दिखेगा नहीं आपको, लेकिन आप समझ जाना, मैं इसी को लेबल कर रही हूँ। इसको बोलते हैं स्ट्रोबिलस, ये आपको नाम याद रखना है, स्ट्रोबिलस। ऐसा पूछा हुआ है एक बार कि स्ट्रोबिलस किसमें पाया जाता है, इक्विसिटम में पाया जाता है, ठीक है। क्या होता है स्ट्रोबिलस कि इसकी जो बीजाणु धानी पर्ण है या बीजाणु पर्ण है वो मोटी हो जाती है और कोन का शेप ले लेती है, और इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, स्ट्रोबिलस बोलते हैं। इंग्लिश वर्ड है स्ट्रोबिलस, ठीक है। ये सिलेजिनेला है। सिलेजिनेला के बारे में एक इंपॉर्टेंट चीज आपको बताएंगे आगे, जो आपको अलग लगेगी थोड़ी सी, आपको लगेगा ऐसा भी होता है क्या, ठीक है। अब इससे क्या बनेंगे, इससे बीजाणु बनेंगे। ऑब्वियसली बीजाणु धानी है तो उसके अंदर क्या बनेगा, बीजाणु, क्योंकि अभी हमें युग्मकोद्भिद के बारे में भी तो पढ़ना है, ये तो बीजाणुद्भिद है। तो इससे युग्मकोद्भिद कैसे बनता है और इसका चक्र कैसे चलता है वो मैं आपको डायग्राम बना के दिखा रही हूँ। डायग्राम सेम रहेगा, बस कहानी में अंतर क्या है मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगी कि क्या अंतर है। वहां पे क्या था जो हम शुरू कर रहे थे अभी तक ब्रायोफाइटा और शैवालों में, स्पेशली ब्रायोफाइटा में हमने जब शुरू किया था तो हमारे पास जो मेन प्लांट था वो मुख्य काय कैसा था, युग्मकोद्भिद था। लेकिन यहाँ पे हमारे पास मुख्य शरीर कैसा है, बीजाणुद्भिद है। इतनी बात मैं अभी तक कई बार बोल चुकी हूँ तो आपको याद हो गई होगी। और बीजाणुद्भिद है मतलब ये कैसा है, टू एन है, यानी कि द्विगुणित है, मतलब इसमें गुणसूत्र पूरे हैं, ठीक है, गुणसूत्र पूरे हैं। इस पे क्या बन रही है, ये लंबा होगा, इस पे दो तरह की पर्ण बन रही है, लघु, शॉर्ट में लिख रही हूं मैं, लघु बीजाणु पर्ण और गुरु बीजाणु पर्ण। कहां बन रही है, पत्ती के नीचे, लघु वाली पे लघु, गुरु पे गुरु। तो भाई ये क्या बनाएगी, ये नर युग्मक बनाएगी, यानी कि पुमणु बनाएगी, ठीक। और ये क्या बनाएगी, मादा बनाएगी। लेकिन ट्विस्ट है कुछ यहाँ पे, क्या ट्विस्ट है, वहां पे हमारा मेन शरीर अयुग्मित था तो हमने वो शाहरुख का गाना गाया था कि जो पहले से ही आधा है उसको आधा नहीं कर सकते, नहीं कर सकते ना। लेकिन ये तो आधा नहीं है, अगर हमें युग्मक बनाने हैं, जो मैंने आपसे कहा था कि युग्मक शब्द आते ही आपके दिमाग में एक ख्याल फिक्स हो जाना चाहिए कि ये अगुणित होना चाहिए। युग्मक कैसे होते हैं, कहीं भी युग्मक शब्द आए आपको ये ध्यान रखना है वो अगुणित होगा, चाहे वो किसी का भी युग्मक हो। तो अब ये युग्मक तो यार अगुणित नहीं है क्योंकि ये तो द्विगुणित था, तो इसको अयुग्मित बनाने के लिए यहाँ पे जो विभाजन हुआ होगा वो कैसा हुआ होगा, कोई बताएगा मुझे? अभी तक अगर क्लास देखी है बताओ विभाजन कौन सा करवाऊं, समसूत्री करवाऊं या कोई और? हम्म, जया फातिमा कह रही है हम ट्वेल्थ में आ गए पर हमें अभी भी याद है। गुड, चलो आंसर बताओ फटाफट, कौन सा विभाजन करवाऊं? पहले युग्मकोद्भिद था तो हम युग्मक बनाने के लिए, बीजाणु बनवाने के लिए समसूत्री करवा रहे थे, अब कौन सा करवाऊं? हाँ, जो बच्चे ढंग से पढ़ रहे हैं उन सबको आंसर पता है। मियोसिस कह रही है स्तुति, विदांशु कह रहे हैं अर्धसूत्री, रचना अर्धसूत्री कह रही है, मियोसिस कह रहे हैं, राबिश प्रे, प्रेरणा भी अर्धसूत्री कह रही है, राज समसूत्री कह रहे हैं, अक्षिता समसूत्री कह रही हैं। तो ये जो समसूत्री वाले हैं वो सब फेल है। गाना शाहरुख वाला यहाँ पे गा सकते हैं क्या? नहीं गा सकते भाई, ये द्विगुणित है, आपको युग्मक बनाना है, ये युग्मक है दोनों। अभी तो मैंने बोला युग्मक तो हमेशा हैप्लॉइड होना चाहिए, युग्मक के साथ एक चीज हमेशा जुड़ी रहेगी वो है हैप्लॉइड होना, उसका अगुणित होना। तो भाई ये द्विगुणित से अगुणित कैसे हो गया? मतलब यहाँ पे कुछ घपला है, और वो घपला है अर्धसूत्री विभाजन का। अर्धसूत्री वाले सही है। अब हमारे युग्मक बने हैं, ठीक है, बस नर बन गया मादा बन गई, तो अभी दोनों को मिलाना है। तो ये दोनों मिले, मिलेंगे तो क्या हो जाएगा भाई, वापस युग्मनज बन जाएगा, ठीक है, वापस क्या बन जाएगा, युग्मनज बन जाएगा। अब यहाँ पे ये जो युग्मनज बनेगा ये ऐसे ही नहीं बना है, यहाँ पे ट्विस्ट है एक। टेरिडोफाइटा का जो चेंज है वो यहाँ पे है, ठीक है। पहले हम क्या कर रहे थे, दोनों को मिला रहे थे और युग्मनज बना रहे थे द्विगुणित, लेकिन यहाँ पे टेरिडोफाइटा में क्या चेंज है कि यहाँ पे अब हमारा युग्मकोद्भिद दिखेगा, क्योंकि अभी तक तो हमने युग्मकोद्भिद बनाया नहीं। तो वो कैसे बना, तो यहाँ से जो बीजाणु बने हैं, लघु बीजाणु के अंदर जो लघु बीजाणु बने हैं और गुरु बीजाणु के अंदर जो गुरु बीजाणु बने हैं, वो कहाँ गिरेंगे, वो जमीन पे गिरेंगे, अलग अलग गिरेंगे, मिलेंगे नहीं, अभी अभी नहीं मिल रहे। इससे क्या बनेगा, एक थैलस बनेगा। कैसा, एक थैलस जैसी संरचना बनेगी, ये वाली हार्ट शेप ही है ये, है ना, मैं जानबूझ के नहीं बना रही, ये हार्ट शेप ही है, हृदय आकार, ठीक है, हृदय आकार संरचना बनेगी जिसको बोलते हैं प्रोथैलस। ये एक नई चीज आई है इसमें, ठीक है, इसमें प्रोथैलस बनेगा। एक बार लिखा हुआ पढ़ ले ताकि आपको और थोड़ा सा क्लियरिटी मिल जाए और रिपीट भी हो जाएगा। लघु बीजाणुधानी में बीजाणु मातृ कोशिका में मियोसिस के कारण, मियोसिस मतलब अर्धसूत्री विभाजन। अच्छा, ये ये वाला शब्द किसी को परेशान कर रहा है तो मैं बता दूं, इधर आओ। ये जो हम लघु बीजाणुधानी के अंदर बात कर रहे हैं कौन है? बीजाणुधानी है, ठीक है, बीजाणुधानी। बीजाणुधानी में क्या बन रहे हैं? बीजाणु बन रहे हैं अलग अलग प्रकार के, या तो लघु बनेंगे या गुरु बनेंगे। लेकिन हम माता किसको बोलते हैं? बायोलॉजी के अंदर मैंने चैप्टर वन में भी समझाया था कि मातृ शब्द आते ही आपको ये ध्यान रखना है, वो मातृ शब्द ऐसा जरूरी नहीं हो कि नर के लिए या मादा के लिए यूज होता है। मातृ कोशिका का मतलब होता है कि जिससे कोई दूसरी कोशिका बनी हो। जैसे ये बीजाणु बना है, ये बीजाणु किसी ना किसी कोशिका से बना होगा, विभाजन से बना है, अर्धसूत्री विभाजन से। तो बीजाणु के जस्ट पहले वाली जो कोशिका होती है उसको हम कह रहे हैं बीजाणु मातृ कोशिका, क्योंकि इसकी मम्मी होगी कोई, है ना, इसकी मम्मी से बीजाणु बना है। तो बीजाणु मातृ कोशिका, मातृ कोशिका, ये शब्द बार बार आते रहेंगे। इसका मतलब क्या है? ये जिससे बना है वो कोशिका, ठीक है, मतलब इसकी पेरेंट्स कोशिका, चाहे वो नर हो चाहे वो मादा, दोनों के लिए मातृ ही यूज करते हैं, ठीक है, बायोलॉजी के अंदर इसको बोलते हैं mother cell, sporogenous mother cell भी बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं? Sporogenous mother cell. उसमें क्या हुआ? अर्धसूत्री विभाजन। अभी तक हमने जो पढ़ा है उसको देखो। फिर क्या हुआ? बीजाणु अंकुरित हो गए, दोनों लघु भी अंकुरित हो गया, गुरु भी अंकुरित हो गया, और एक अस्पष्ट छोटा बहुकोशिकीय मुक्त जीवी अधिकांशतः प्रकाश संश्लेषण थैलाभ युग्मकोद्भिद बनाते हैं, जिसे प्रोथेलस कहते हैं। ठीक है, कैसा है ये? अस्पष्ट है, हमें कोई शेप या उसके अंदर कोई संरचना नहीं दिख रही। बहुकोशिकीय है मतलब कोशिकाएं बहुत ज्यादा है। ठीक है, आए अब डायग्राम पे, ये इसमें बहुत सारी कोशिकाएं, बहुत सारी है, सारी मैं नहीं बना सकती क्योंकि मुझे इस पे कुछ और बनाना है। अब ये अपना अपना प्रोथेलस बना लेंगे। ठीक है, इस प्रोथेलस पे अब बनेगा, ये क्या है? ये हमारा युग्मकोद्भिद है, युग्मकोद्भिद है ये, अब बना है युग्मकोद्भिद, और वहां पे पहले से ही युग्मकोद्भिद बना हुआ रहता है। ठीक है, ये कैसा होगा? ये अगुणित ही होगा अभी भी, क्योंकि दोनों मिले नहीं है, ये अगुणित है, ये भी अगुणित है, तो अगर इनसे कोई चीज बनी है तो वो भी कैसी होगी? अगुणित होगी, अभी भी ये द्विगुणित नहीं हुआ है। इस पे बनेगी एक नर और एक मादा। अब ये एक पे भी बन सकती है और अगर बीजाणु अलग अलग गिरे हैं तो अलग अलग पे भी बन सकती है, ठीक है। दोनों कंडीशन है आपके बुक में दे रखा है कि कुछ में तो एक ही प्रोथेलस पे दोनों बन जाते हैं, कुछ में अलग अलग भी बनते हैं, मतलब नर का प्रोथेलस अलग होगा, मादा का अलग होगा। हम एक वाला मान रहे हैं क्योंकि सारे डायग्राम्स में एक वाला ही दिया हुआ है। तो एक भाई नर नर युग्मकोद्भिद भी हुआ, ये नर और ये मादा। अब इनसे फिर बीजाणु बनेंगे, बस बीजाणु बनाते रहो दिन भर। ये लो, इनसे भी बीजाणु बनेंगे। ये भी कैसे हैं अभी, एन एन ही है, समसूत्री विभाजन से बनेंगे। अब ये मिलेंगे, ये लो, अब मिलाओ इनको, तो अब ये हो गए टू एन। अच्छा ये कैसे हो रहा है निषेचन, ये भी ऐसे उल्टे लटके हुए हैं, जैसे हमने वहां पे पूधानी पड़ी थी ना, ये पूधानी मान लो इसको, और यहाँ पे स्त्रीधानी मान लो। ये इनका शेप वैसा ही है जैसा ब्रायोफाइटा में था। पूधानी कैसी थी, रैकेट जैसी थी ऐसी, और स्त्रीधानी कैसी थी, फ्लास्क जैसी थी, है ना, ऐसी ही बनाई थी। तो सेम है यहाँ पे भी, आप चाहो तो ऐसी भी बना सकते हो। मैं, मेरे पास थोड़ी सी जगह कम थी तो मैंने नॉर्मल बना दिया, ठीक। टू एन हो गया, युग्मनज बन गया, दोनों मिल गए एन और एन, टू एन, यानी कि ये द्विगुणित हो गया। इतनी बात और पढ़ लें, क्या लिखा है, आओ इधर। युग्मकोद्भिद कैसा है, युग्मकोद्भिद के नर और मादा अंग होते हैं। नर और मादा अंग कौन से, पूधानी और स्त्रीधानी। पूधानी और स्त्रीधानी कहते हैं। पूधानी से पुमणु निकलेगा और उससे स्त्रीधानी के मुंह तक पहुंचेगा, ठीक है। पूधानी से क्या बनेगा, पुमणु बनेगा और स्त्रीधानी तक पहुंचेगा। अच्छा यहाँ पे अगर आपको कंफ्यूजन हो रहा है ना, तो यहाँ से पुमणु जरूर हटा देना। ये मैंने सिर्फ आपको ये बताने के लिए लिखा है कि नर हमारा पुमणु है, अभी पुमणु बना नहीं है, ये तो बीजाणु है नॉर्मल वाले, ठीक है, लेकिन ये लघु बीजाणु है, इसको लघु बीजाणु लिख दो तो आपको कंफ्यूजन नहीं होगा। ये मेरा बताने का सिर्फ इतना मीनिंग था कि इससे पुमणु बनेगा और इससे अंडा बनेगा, ऐसा मीनिंग था, ठीक है। इसको आप लघु और गुरु बीजाणु लिख दो, इसको गुरु बीजाणु लिख दो तो ज्यादा सही, सही रहेगा। ये है पुमणु और ये है अंड, दोनों मिल गए और क्या बन गया, युग्मनज। बस अब कुछ नहीं, युग्मनज से अब ये तो टू एन ही है तो हमें तो कुछ करना ही नहीं है। ये टू एन के बीजाणु बनेंगे, स्पोर्स बनेंगे, सारे बीजाणु, बहुत सारे बीजाणु बन जाएंगे।
और अंकुरित होके ये क्या बना लेंगे, मेन शरीर बना लेंगे। बस। अब यहाँ पे क्या चेंज है ये आपको समझ में आया। यहाँ पे पहले ही स्टेप में अर्धसूत्री विभाजन हो गया। ब्रायोफाइटा में हमने यहाँ पे समसूत्री विभाजन करवाया था, वहां पे अर्धसूत्री विभाजन कहाँ करवाया था, इस जगह पे आके करवाया था। जब युग्मनज बन जाता है उसके बाद हम अर्धसूत्री विभाजन कराते हैं, क्योंकि हमें आधा वाला चाहिए होता है। ठीक है, इतना अंतर समझ में आ रहा है। अब ये वाला डायग्राम देखो, इससे और रिपीट हो जाएगा, एक तरह से मैं रिपीट ही कर रही हूँ। मेन शरीर हमारा किसका है, ब्रायोफाइ टेरिडोफाइटा में बीजाणुद्भिद है। ये रहा बीजाणुद्भिद, इसकी ये पत्ती है, पत्ती पे पीछे की तरफ ब्राउन ब्राउन कलर के सोरस बने हुए हैं। यहाँ पे एक ही पत्ती बनाई है क्योंकि मैं आपको अभी एक चीज बताऊंगी, हर टेरिडोफाइटा में दो प्रकार की पत्तियां नहीं होती, कभी-कभी किसी में एक ही पत्ती पे दोनों भी बन जाते हैं, लघु भी बन जाता है, गुरु भी बन जाता है, और कुछ में दो प्रकार की पत्तियां भी होती है। ठीक है, अभी किसमें होती है बताऊंगी एग्जाम्पल। ये मियोसिस हुआ, मियोसिस का मतलब अर्धसूत्री विभाजन, ब्लैक से दिख जाएगा है ना आपको, अर्धसूत्री विभाजन हुआ। ये देखो पत्ती के नीचे दिख रहे हैं आपको, ये ब्राउन ब्राउन कलर के स्पोर्स बन रहे हैं, ये उड़ गए। ठीक है, बीजाणु बन गए। बीजाणु से क्या बना, ये प्रोथेलस बना, ये प्रोथेलस है, हार्ट शेप। इस पे क्वेश्चन आता है प्रोथेलस का शेप कैसा होता है और किसमें बनता है। प्रोटोनीमा ब्रायोफाइटा में मॉसेस के अंदर बनता है, प्रोथेलस टेरिडोफाइटा में बनता है। इसमें दो तरह की संरचनाएं होंगी, कौन सी, एक तो पूधानी, एक ही पे अगर बन रही है, और स्त्रीधानी। ठीक है, इसलिए मैंने भी एक पे बनाई है। फिर दोनों में से क्या बने, उसका ओवम बना, इसका स्पर्म बना, इसका पुमणु बना नर वाले से, और इसका अंड बना। सबकी इंग्लिश लिख, इंग्लिश लिखी हुई, हिंदी में लिख रही हूँ। यहाँ पे फर्टिलाइजेशन हुआ, निषेचन हुआ, निषेचन से क्या बने, वापस बीज बने, प्रोथेलस जैसी संरचना फिर से बनेगी, और उसी के ऊपर कौन उग जाएगा, हमारा स्पोरोफाइट उग जाएगा। इसी पे हो रहा है सब। ठीक है, हम बढ़ा रहे हैं आगे, लेकिन देखो यहाँ प्रोथेलस है, क्योंकि अल्टीमेटली निषेचन स्त्रीधानी में होगा, है ना। निषेचन की प्रक्रिया तो स्त्रीधानी में होती है, जैसे वहां पे भी हो रही थी, तो स्त्रीधानी में ही निषेचन हुआ, तो स्त्रीधानी तो यही है, प्रोथेलस पे ही चिपकी हुई है, हटी थोड़ी ना है वहां से। तो धीरे धीरे जैसे ही हमारे बीजाणुद्भिद ऐसा बनना शुरू हो जाएगा, नीचे प्रोथेलस धीरे धीरे गायब हो जाएगा और एक तरह से नष्ट हो जाएगा, और फिर क्या बचेगा, सिर्फ बीजाणुद्भिद बचेगा। ठीक है, ये और दूसरी तरीके से एक जो चीज मुझे मैं आपको बता रही थी कि लघु बीजाणु और गुरु बीजाणु के बारे में, यहाँ पे एक चीज लिख लो जो स्पेशलिटी है, और एनसीईआरटी में क्वेश्चन भी है इस पे। ठीक है, एनसीईआरटी में एक क्वेश्चन पूछा हुआ है, विषम बीजाणुकता किसमें पाई जाती है, तो टेरिडोफाइटा में, टेरिडोफाइटा में कुछ जातियों में, दो प्रकार की पर्ण पाई जाती है या दो प्रकार के बीजाणु पाए जाते हैं, दो प्रकार के बीजाणु पाए जाते हैं। कौन से हैं वो? अभी हमने नाम लिखा, लघु बीजाणु और गुरु बीजाणु। ये बने किससे हैं? ये बने किससे हैं या किस पर बने हैं? तो लघु बीजाणु लघु पर्ण पर बना है और गुरु बीजाणु गुरु गुरु पर्ण पर बना है। इसका मतलब कि इनके पर्ण भी अलग अलग है, इसलिए शुरुआत में मैंने कहा कुछ पर्ण होती है जो एक लघु पर्ण होगी गुरु भी, लेकिन वो सब में नहीं होती, किसी किसी में एक जैसे ही बीजाणु बनते हैं और वो प्रोथेलस बना लेते हैं और प्रोथेलस पे ही स्त्रीधानी और प्रोथेलस पे ही पूधानी बन जाती है। इनमें अलग अलग बनेगा अगर ये अलग अलग है तो, ठीक है। तो ये बनते हैं और इसी को क्या बोलते हैं? इसी को विषम बीजाणुकता कहते हैं। आप बोलेंगे कि अगर सेम होंगे तो क्या बोलेंगे? तो उसको बोलेंगे सम बीजाणुकता, हेट्रोस्पोरोसिटी, हेट्रोस्पोरोसिटी, ठीक है। अब ये किसमें पाई जाती है? तो ये सारे टेरिडोफाइट्स में नहीं है, उदाहरण लिख लो क्योंकि आपको पूछेंगे। एक तो ये मिलती है सिलेजिनेला में, ठीक है, सिलेजिनेला में हमें मिलेगी, आपकी बुक में सिलेजिनेला ही दे रखा है वही लिखो, ठीक है, सिलेजिनेला में मिलती है। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत है? ये समझ में आ गया? ये आपको बनाना है पूरा, ठीक है। ये वाला डायग्राम कहाँ गया? ये बना सकते हो, थोड़ा सा और अच्छा बनाना चाहते हो पर इसमें टाइम लगेगा, और अपना वाला तो है ही जो हम हमेशा बनाते आ रहे हैं, ठीक है। क्या डिफरेंस है ये समझ के चलना, ब्रायोफाइटा में क्या है, टेरिडोफाइटा में। क्वेश्चन इसी तरह के आते हैं, या तो टेरिडोफाइटा का जीवन चक्र पूछ ले, फर्न का जीवन चक्र क्या है पूछा हुआ भी है, या फिर किसी मॉस का पूछ ले। तो अब मॉस का पूछेंगे तो मॉस डायग्राम में बनाना है, है ना, और चेंज उस हिसाब से हो जाएगा कि ब्रायोफाइटा का जीवन चक्र कैसे चलता है। ये टेरिडोफाइटा का है। अब ये किस किस जाति का है, ये हमने कॉमन बात की है, ठीक है। आप जो चाहो तो इनको दोनों को अलग भी बना सकते हो, लघु बीजाणु गुरु बीजाणु पर्ण करके, और चाहो तो एक भी बना सकते हो जैसे बना हुआ है, लेकिन ज्यादातर डायग्राम में एक वाला ही बना हुआ है, इसलिए मैंने एक वाला बनाया, ठीक है। हम्म, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
नैना गुप्ता, एक ही पत्ती बाकी सब में। अच्छा, समबीजाणुकता भाई बचे हुए जितने भी है वो समबीजाणुक है। कहाँ गया समबीजाणु, कहाँ लिखा था मैंने? ठीक है, बाकी बचे हुए जितने भी है भाई, विषम बीजाणु का तो एग्जाम्पल लिख लिया, इसका मतलब बचे हुए सारे किसमें आएंगे? समबीजाणुक में आएंगे। बचे हुए सारे किसमें आएंगे? समबीजाणु में। जैसे इक्विसिटम है, कोई भी लिख दो। ठीक है, किसने पूछा था भैया? नैना ने। ठीक, चले आगे। अब वर्गीकरण की बात कर लेते हैं। अब कुछ नहीं है, बस इतना लिखना है हमें। वर्गीकरण के बारे में मैं बोल चुकी हूँ कि यूपी वालों के ये वर्गीकरण ज्यादातर पूछा हुआ है, एनसीईआरटी ने नहीं दिया, सिर्फ नाम दिए हैं एनसीईआरटी ने, लेकिन नाम से काम नहीं होगा, है ना, नाम के साथ कुछ और भी लिखना पड़ेगा, एग्जाम्पल भी लिखने पड़ेंगे। और यहाँ पे एक खास बात है जो आपको जाननी जरूरी है, जिसपे क्वेश्चन आया हुआ है, और ये सभी के आया हुआ है, ये यूपी वालों के भी आया हुआ है, झारखंड वालों के भी, छत्तीसगढ़ के वालों के। तो अब एनसीईआरटी ने दिया नहीं है लेकिन प्रश्न पूछा हुआ है तो पढ़ना पड़ेगा। तो टेरिडोफाइटा को जो हम बांटते हैं वो सबसे पहला वर्ग हमारे पास है साइलोप्सिडा में। ठीक है, आप चाहे तो ये वाली चीज देखें, वरना डायरेक्ट एग्जाम्पल भी याद कर सकते हैं। ये दो तो करने ही है, नाम और उसका एग्जाम्पल। बीच वाली चीज आपके ऊपर है, अगर आपको याद होती है बहुत अच्छी बात है, नहीं याद होती है तो क्या ही कर सकते हैं। इस वर्ग के अधिकांश पौधे कैसे हैं? जीवाश्म है। सबको जीवाश्म पता है मेरे हिसाब से, है ना, क्लास टेंथ के अंदर टॉपिक भी है जीवाश्म। जो पुराने जीव थे वो धरती के अंदर, है ना, पुराने समय में नीचे दब गए थे और अब उनकी हड्डियां या उनके फिंगर कुछ भी प्रिंट्स मिलते हैं हमें, इंप्रेशन मिलते हैं, हड्डियां मिलती है, कोई भी चीज मिलती है तो उसको हम जीवाश्म कहते हैं, है ना। तो ये जीवाश्म के रूप में, मतलब ये पौधे अब जिंदा नहीं है, लेकिन हमें इनका कोई इंप्रेशन मिला हुआ है या इनका कोई बचा हुआ पार्ट मिट्टी के अंदर दबा हुआ मिला है, जिससे हमें पता चलता है ये 200 साल पुराना है, ये 400 साल पुराना है। तो जीवाश्म है, और उसमें जीवाश्म का एग्जाम्पल आपको याद रखना है राइनिया। इस पे क्वेश्चन आया हुआ है ऑब्जेक्टिव कि निम्न में से कौन जीवाश्म है। तो आपको ध्यान रखना है कि टेरिडोफाइटा में एक जीवाश्म, एक जिम्नोस्पर्म में भी बताऊंगी जीवाश्म, ठीक है, इसलिए ये टेरिडोफाइटा का जीवाश्म है राइनिया, तो इसको ध्यान रखना है। पादप समबीजाणुक होते हैं वह बीजाणुधानी, ये देखो समबीजाणुक आ गया, इसका मतलब समबीजाणुक कौन है? साइलोटम है, राइनिया है, था मतलब है तो नहीं राइनिया, तो ये सारे समबीजाणुक हैं, ठीक है, विषम बीजाणुक नहीं है, मतलब इनमें एक ही प्रकार की पत्ती मिल रही है, उसी से प्रोथेलस बनेगा, उसी पे पूधानी और स्त्रीधानी लगेगी।
ये रहा राइनिया का फोटो। अब आप बोल रहे होंगे ये फोटो थोड़ी ना है, तो क्योंकि भाई हमें फोटो मिला ही नहीं है ना, हमें तो प्रिंट मिला है उसका जमीन के अंदर, तो ये वो प्रिंट का फोटोग्राफ है। थोड़ा सा इक्विसिटम जैसा लग रहा होगा लेकिन नहीं है, ये साइलोटम है, ठीक है। ये नॉर्मल हमें प्लांट जैसे दिखते हैं। फिर उसके बाद हमारे पास आता है लाइकोप्सिडा, ठीक है। लाइकोप्सिडा जो है वो कैसा है, विषम बीजाणुक है। तो विषम बीजाणुक में आप एक और नाम ऐड कर सकते हो, लेकिन ये कभी-कभी सम बीजाणुक भी हो जाता है, ठीक है। लाइकोपोडियम और सिलेजिलेना, अगर आप विषम बीजाणु में लिखते हो लाइकोपोडियम तो गलत आंसर नहीं माना जाएगा, सही मानते हैं, ठीक है। तो सिलेजिनेला और लाइकोपोडियम जो है वो आप लिख सकते हो। सिलेजिनेला तो है ही विषम बीजाणु, ये तो हम लिख ही चुके हैं, ठीक है। तो इस पे तो कोई कमेंट की बात ही नहीं है, बस इतनी इतनी बात लिखनी है। स्फिनोइडिया, इसको हॉर्स टेल कहा जाता है, ये अभी मैं बताऊंगी। हॉर्स टेल का मतलब घोड़े की पूंछ। घोड़े की पूंछ देखी आपने, ऐसी कुछ ऐसी होती है। अभी इसी को मैं सीधा कर दूं ऐसे, तो क्या ये इक्विसिटम जैसा नहीं लग रहा? ये घोड़े की पूंछ आपको इक्विसिटम जैसी लग रही है। तो इक्विसिटम का एक दूसरा नाम है जो आपको याद रखना है, इक्विसिटम को हॉर्स टेल कहते हैं, क्योंकि ये घोड़े की पूंछ की तरह दिखता है। अब वो उस साइंटिस्ट को दिखता होगा, देखो आपको और मेरे को तो बोलेंगे तो मैम जबरदस्ती कुछ भी कुछ भी मैम, लेकिन क्या करें, नाम दिया है तो हमें याद करना है। बीजाणुधानिया और बीजाणुधानीधर एक शंकु के रूप में होते हैं, इनकी ये स्पेशलिटी है। इक्विसिटम उदाहरण दिया था, ठीक है। तो इक्विसिटम का आपको नाम याद रखना है, हॉर्स टेल। फोटो बताया था अभी, एक बार और बताएं, ये रहा। सिलेजिनेला को ध्यान से सुने, इस पे क्वेश्चन आया है बच्चों, इसीलिए मजाक नहीं कर रही हूं। आपने वो कहानी तो सुनी होगी कि हनुमान जी जो है वो कहाँ गए थे, पहाड़ पे, जब लक्ष्मण जी मूर्छित हो गए थे। इंटरेस्टिंग स्टोरी है भाई, ध्यान से सुनना। लक्ष्मण जी मूर्छित हो गए थे तो हनुमान जी को वो संजीवनी बूटी लेने के लिए किसी पहाड़ पे भेजा था, है ना। तो हनुमान जी पूरा पहाड़ उठा लाए थे, याद है वो कहानी सभी को। वो जो जड़ी बूटी ढूंढने गए थे वो और कोई नहीं थी, सिलेजिनेला थी। और सिलेजिनेला क्यों थी ये हमें कैसे पता? तो संजीवनी जिस नाम से जानते हैं, संजीवनी के अंदर जो कैरेक्टर थे, जैसे कोई इंसान बेहोश हो गया तो उसको होश में लाने का, एंटीबायोटिक प्रॉपर्टी होती है उसके अंदर, ये कई रोगों को ठीक कर देती है, ऐसी सारी चीजें इसके अंदर मिलती है। तो सिलेजिनेला को ही क्या कहा जाता है, संजीवनी बूटी कहते हैं। ये आपको याद रखना है, इस पे क्वेश्चन आया है, ठीक है, याद रखें। एक और, अगर किसी ने राम सेतु मूवी देखी है अक्षय कुमार वाली, उसमें भी इसका जिक्र हुआ है। अगर किसी ने देखी है, मैं आपको सीन बता देती हूँ, जब बहुत लास्ट में आता है, जब वो बिल्कुल श्रीलंका पहुंच जाते हैं तो वो एक पहाड़ पे जाते हैं, वहां पे वो बोलते हैं अरे यहाँ पे तो सिलेजिनेला है, ये वही बूटी है जो हनुमान जी यहाँ पे लेने के लिए आए थे, और वो सिर्फ वहीं पर्टिकुलर पाई जाती है या इंडिया के हिमालय वाले रीजन में पाई जाती है।
इंडिया में या श्रीलंका में, अगर किसी ने वो मूवी देखी है तो। बाकी ये सच बात है, मतलब मुझे उस मूवी से ही नहीं पता, मुझे पहले से पता है जब से हम बॉटनी पढ़ रहे हैं। तो ये संजीवनी बूटी है, और मूवी में देख के मुझे और कंफर्मेशन मिल गया कि नहीं यार सही बात होगी, कोई ऐसे नेशनल टीवी पे बता रहा है इसका मतलब बात तो सही है। तो संजीवनी बूटी क्या है, इसमें बहुत सारे गुणकारी प्रॉपर्टीज है, मतलब ये बेहोश हो गया तो उसको होश में ला देती है, इससे कई रोग सही हो जाते हैं, है ना, हृदय रोग, डिप्रेशन जैसी बीमारियां भी इससे सही की जाती है। एक मैंने आपको वो फ्लोट वाली भी बताई थी, अभी फिर आएगा वो, उसको बाद में बात करेंगे, वो भी हनुमान जी की स्टोरी से बहुत रिलेटेड है। हाँ गुलफरान सही कह रहे हो, और हिंदी वाले ज़्यादा करते हैं, इंग्लिश वाले इतने नहीं करते, इसलिए मैं बोलती हूँ कि हिंदी के साथ इंग्लिश भी करते जाओ, क्योंकि हिंदी में कंफ्यूजन हो जाएगा तो इंग्लिश देख सकोगे। नैना गुप्ता कह रही है संजीवनी बूटी तो बैंगनी कलर की होती है, किसने कहा आपसे? ये पौधा है संजीवनी बूटी का, बैंगनी कलर की होती है, उसका फूल हो सकता है बैंगनी कलर का, वो भी मुझे ध्यान नहीं है, लेकिन ये संजीवनी बूटी है, ठीक है, आप कुछ गलत ही समझ रही हैं। कहीं आपके लोकल एरिया में कोई संजीवनी बूटी का पाउडर मिलता है और वो बैंगनी कलर का, ऐसा तो नहीं कहना चाह रही ना, वो ऐसे संजीवनी बूटी के नाम से बहुत सारी चीज़ें मिलती है, पर वो सही है या नहीं है इसकी नहीं, ये संजीवनी बूटी है ये मुझे पता है, सिलेजिनेला, और साइंटिस्ट इसको मान चुके हैं, हम ऐसे ही बातें नहीं कर रहे, साइंटिफिकली प्रूफ है ये। विषम बीजाणु में साल्विया भी होता है क्या? हाँ बेटा, हम्म, स्तुति कह रही है अमेजिंग फैक्ट, और भी आएंगे आगे जब हम चैप्टर फोर पढ़ेंगे तो और देखने को मिलेंगे आपको ऐसे फैक्ट्स। चले बस यही टेरिडोफाइटा था, इसके बाद नेक्स्ट है हमारा एंजियोस्पर्म, फिर जिम्नोस्पर्म, ठीक है। इंपॉर्टेंट न्यूज जो मुझे देनी थी कि कल सब्जेक्टिव टेस्ट है, तो जिन्होंने भी तैयारी की है अच्छे से वो सब्जेक्टिव टेस्ट दें, ठीक है, अच्छे से पढ़ें, अभी से पढ़ना शुरू कर दें, इंतज़ार मत करें कि गर्मी की छुट्टियां खत्म होंगी फिर पढ़ेंगे, अभी तो छुट्टियां मना रहे हैं, टेंथ क्लास का एग्ज़ाम हुआ है, कुछ रिजल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं, आता रहेगा रिजल्ट। आपको जो पढ़ना है और अगर आपने चूज़ कर लिया है कि मुझे यही सब्जेक्ट पढ़ना है तो फिर उस पर लग जाओ, रिजल्ट का इंतज़ार मत करो, ठीक है। कई बच्चे इसी उम्मीद में रिजल्ट आएगा फिर सब्जेक्ट सेलेक्ट करेंगे, तब तक बहुत देर हो जाएगी। चलो अभी क्या है, टेरोप्सिडा एक लास्ट बच गया, उसको देख लेते हैं कि इसकी पत्तियां बड़ी होती है और गोफिलस होती है और इन्हें फर्न भी कहते हैं, ठीक है। फर्न तो आप पूरे टेरिडोफाइट को ही कहते हैं, क्योंकि बॉटनी में फर्न नाम से कुछ भी आए आपको टेरिडोफाइटा के बारे में ही लिखना है। इसको कहते हैं टेरिडोफाइट, जो ये टेरोप्सिडा है, लेकिन टेरिडोफाइटा पूरे को भी फर्न भी कहते हैं, ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखनी है, सिर्फ इन्हें ही फर्न कहते हैं ऐसा मत सोच लेना, क्योंकि कई क्वेश्चन ऐसे आए हुए हैं जहाँ पे फर्न डायरेक्ट वर्ड लिख के नाम दिया हुआ है, लेकिन उसमें लिखना टेरिडोफाइटा के बारे में ही था, क्योंकि इसके बारे में तो हमें कुछ बताया ही नहीं है, इसके बारे में तो दो लाइन भी नहीं लिखी है एनसीईआरटी ने, ठीक है। क्लास को खत्म कर रही हूँ मैं, और क्वेश्चन हमारा आ गया है भाई आज का, जो कल वाला था पहले उसको देखेंगे। हाँ, इस पे बड़ा ही जोरदार घमासान मचा था, लेकिन ये वही कर पाया होगा जिसने डिटेल क्लास अच्छे से देखी होगी। इसमें डी ऑप्शन जो है वो गलत है, हमें गलत सेलेक्ट करना था। क्यों गलत है मैं बता रही हूँ, क्योंकि एल्जीनिन जो होता है वो भूरे शैवालों में मिलता है और केराजीन जो होता है वो लाल शैवालों में मिलता है, उल्टी बात लिखी हुई है ये, ठीक है। एल्जीनिन की जो भित्ति होती है वो किसमें होती है, भूरे शैवालों में, ब्राउन में मिलती है, और शैवाल लाल वाले में केराजीन मिलता है, हमने उपयोगों में भी लिखा था ये। तो इसका आंसर डी है। और आज का क्वेश्चन आ गया है, इसको भी कमेंट सेक्शन में लिखें और फिर हम नेक्स्ट क्लास में बताएंगे कि सही आंसर क्या है। प्रोटोनीमा का निर्माण किसमें होता है या निर्माण होता है? सही आंसर कमेंट सेक्शन में एबीसी, मॉस, लिवरवर्ट, फर्न या साइकेट्स। तो आज की क्लास समाप्त करते हैं और लाइक शेयर तो आप कर ही देंगे। चलिए मिलेंगे मंडे को नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए सभी को बाय।